News18 India.
राष्ट्रपति के अभिभाषण पर लोकसभा में जवाब देते हुए पीएम ने डंके की चोट पर अगले चुनाव में दोबारा जीत का दावा ठोक दिया और यह भविष्यवाणी तक कर दी कि इस बार एनडीए 400 पार होगा।
कि अब हमारी सरकार का तीसरा कार्यकाल भी बहुत दूर नहीं है। की बार पूरा देश कह रहा है अब की बार, खड़गे जी भी कह रहे हैं। लेकिन अध्यक्ष जी, मैं आमतौर पर ये आंकड़े वांकड़े के चक्कर में नहीं पड़ता, लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाज एनडीए को तो 400 पार कर पाई के रहेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को 370 सीट अवश्य देगा।
और देखिए, लोकसभा में अपने 100 मिनट के भाषण में पीएम ने विपक्ष के ऊपर जमकर तंज कसा है, इंडी गठबंधन पर चुटकी भी ली है।
पहले भानुमति का कुनबा जोड़ा, लेकिन फिर एकला चलो रे करने लग गए। कांग्रेस के लोगों ने नया नया मोटर मैकेनिक का काम सीखा है और इसलिए अलाइनमेंट क्या होता है उसका ज्ञान तो हो गया होगा, लेकिन मैं देख रहा हूं अलायंस का ही अलाइनमेंट बिगड़ गया। इनको अपने इस कुनबे में अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो ये लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगे।
अपने संबोधन में पीएम शुरुआत से ही कांग्रेस पर आक्रामक रहे और इसे जमकर खरी खरी भी कांग्रेस को pm modi ने सुनाई।
मानता हूं कि ईश्वर रूपी जनता जनार्दन आपको जरूर आशीर्वाद देगी और आप जिस ऊंचाई पे हैं उससे भी अधिक ऊंचाई पर जरूर पहुंचेंगे और अगले चुनाव में दर्शक दिशा में दिखेंगे।
कांग्रेस का विश्वास हमेशा सिर्फ एक परिवार पर रहा। एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं। एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉन्च करने के चक्कर में कांग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आ गई।
तो कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और सिर्फ इतना ही नहीं, पूर्व प्रधानमंत्रियों यानी जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, इन सबको निशाने पर लिया।
नेहरू जी, यानी नेहरू जी की भारतीयों के प्रति सोच थी कि भारतीय आलसी है। नेहरू जी की भारतीयों के लिए सोच थी कि भारतीय कम अक्ल के लोग होते हैं। और आदरणीय अध्यक्ष जी, इंदिरा जी की सोच भी उससे ज्यादा अलग नहीं थी। कांग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे, उनके विषय में ऐसे ही सोचते। और आज भी वही सोच देखने को मिलती है। माननीय अध्यक्ष जी,
पीएम ने यह भी गारंटी दी कि उनकी तीसरी सरकार में भारत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनकर उभरेगा।
सारे 10 साल के कार्यकाल के अनुभव के आधार पर आज की मजबूत अर्थव्यवस्था को देखते हुए जिस तेज गति से भारत विकास कर रहा है, उसकी बारीकियों को जानते हुए मैं विश्वास से कहता हूं, और इसीलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टर्म में भारत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनेगा और ये मोदी की गारंटी है।
और वहीं अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर का भी जिक्र किया।
भगवान राम न सिर्फ अपने घर लौटे बल्कि एक ऐसे मंदिर का निर्माण हुआ जो भारत की महान सांस्कृतिक परंपरा को नई ऊर्जा देता रहेगा।
News18 India चौपाल में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम के 400 पार के दावे पर जवाब दिया।
प्रधानमंत्री ने आपका नाम भी बहुत लिया कि आप ही ने कह दिया 400, सॉरी,
मेरा नाम लिए बगैर नींद नहीं आती ना।
कि आप ही ने कह दिया 400 पार।
ये देखो, आप लोगों का इंटरप्रिटेशन वैसा है। हमने ये कहा कि 330 लाख के आप कुछ नहीं किए, 400 पार बोल के सब तरफ फिर रहे हैं, अब क्या करने वाले हैं?
और वही बड़ी खबर आपको बता दें, ज्ञानवापी परिसर में बंद तहखाने की एएसआई सर्वे कराने की मांग पर आज वाराणसी जिला कोर्ट में सुनवाई होनी है। याचिकाकर्ता राखी सिंह ने जिला जज की अदालत में याचिका दायर की थी, जिसे अदालत ने सुनवाई के लिए स्वीकार कर लिया था। याचिकाकर्ता ने ज्ञानवापी के बचे हुए तहखानों का भी अब एएसआई सर्वे कराने के आदेश दिए जाने की गुहार लगाई है। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, जिन जगहों का एएसआई सर्वे नहीं हुआ है और खासकर वो जगह जिसे मुस्लिम पक्ष तो फव्वारा बता रहा है, उस जगह की भी अब एएसआई सर्वे होना चाहिए। ये गुहार हिंदू पक्ष का और बाकायदा इसके ऊपर आज सुनवाई होनी है। बड़ी बात आपको बता रहे हैं, जो याचिका दायर की गई थी उसे सुनवाई के लिए अदालत ने स्वीकार कर लिया था।